हेलो बच्चों, स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल पढ़ाई वाला में। तो बच्चों Cbse का टर्म टू चैप्टर जो आपका है five periodic classification of elements, आज हम वो शुरू करने जा रहे हैं। सबसे पहला आपके सिलेबस में है नीड ऑफ classification, कि एलिमेंट्स की classification करने की हमें ज़रूरत क्या पड़ी। तो इस टॉपिक को हम आराम से बिल्कुल डिटेल में सिंपल लैंग्वेज में समझेंगे। आप जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा। हम आपके हर एक डाउट को क्लियर करेंगे। अगर फिर भी आपका अगर कोई डाउट बचता है तो आप कमेंट में लिख के जाइएगा। ठीक है बच्चों, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले classification of elements. देखो बच्चों, जो एलिमेंट्स है ना उनको अलग-अलग ग्रुप्स में अरेंज किया गया, किसके बेस पे, कि उनकी जो properties है ना उनमें क्या-क्या सिमिलैरिटीज हैं। दुनिया भर के एलिमेंट्स थे, उनमें से देखा गया कि भाई कि, किन किन एलिमेंट्स की properties आपस में मिलती जुलती हैं, उनको एक ग्रुप में डाला गया, ऐसी सबकी ग्रुपिंग की गई। ठीक है बच्चों, इसी ग्रुपिंग को कहते हैं classification of elements. इससे सिंपल कुछ हो सकता है? आई थिंक इससे सिंपल कोई नहीं बता सकता आपको। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है the classification of similar elements into groups makes the study of elements easier. कह रहा है कि जैसे ये classification की गई एलिमेंट्स की, एक जैसे एलिमेंट्स को एक ग्रुप में रखा गया, फिर दूसरे जैसे एलिमेंट्स को दूसरे ग्रुप में रखा गया, इनसे फायदा क्या हुआ कि जब इनकी हमें स्टडी करनी पड़ी, इनके बारे में हमें पढ़ाई करनी पड़ी, तो वो काफ़ी ईजी हो गया, क्योंकि एक साइड में हमें एक तरफ में एक जैसे एलिमेंट्स मिलते जा रहे थे जो एक ही प्रॉपर्टी शो करते थे, तो स्टडी करना उनके लिए ईजी हो गया। अभी तक बच्चों ऑल देर आर डिफरेंट एक सौ चौदह, वन हंड्रेड फोर्टीन एलिमेंट्स अभी तक डिस्कवर किए गए हैं। ठीक है, दूसरा पॉइंट है इसी में कि शुरू शुरू में जो classification हुई थी एलिमेंट्स की, तब क्या क्या हुआ था। तो बच्चों जो शुरू शुरू में सिर्फ और सिर्फ तीस ही एलिमेंट्स थे जिनको जाना जाता था इनिशियली, जब इनकी ग्रुपिंग की गई थी, उनको दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया गया। पहला था मेटल्स और दूसरा था नॉन मेटल्स। लेकिन बच्चों इस classification में एक डिफेक्ट था। डिफेक्ट ये था कि उसमें मेटलॉइड्स के लिए कोई वो ही नहीं था, प्रावधान ही नहीं था कि मेटलॉइड्स को कहाँ रखें। मेटलॉइड्स क्या होते हैं? जिनमें मेटल्स और नॉन मेटल्स दोनों की properties होती हैं। तो इस classification में मेटलॉइड्स के लिए कोई जगह ही नहीं थी, तो ये इसका एक क्या था, डिफेक्ट था, डीमेरिट था। तो बच्चों classification की जरूरत क्यों पड़ी एलिमेंट्स की, मैंने आपको बिल्कुल ही डिटेल में सिंपल लैंग्वेज में समझा दिया। अगर आपको कोई भी डाउट है तो वीडियो के कमेंट में, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, take care.